हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज जो मैं स्वीट की रेसिपी लेके आई हूँ, ये इंस्टेंट स्वीट डिजर्ट की रेसिपी है। बहुत ही जल्द ये बनके तैयार हो जाती है। इसके लिए आपको मार्केट से किसी भी महंगे सामान की ज़रूरत नहीं है लाने की, और घर में ही पड़े दो से तीन सामान में आपकी ये डिजर्ट बनके तैयार हो जाती है। इसे आप किसी भी फेस्टिवल में इजली तरीके से तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल मुंह में जाके घुल जाने वाली है। आप इसका टेक्सचर देखिए कितनी स्मूथ लग रही है। जैसे मुंह में डालिएगा बिल्कुल घुल जाएगी मुंह में, और इसे आप किसी भी फेस्टिवल में इजली तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करती हूँ बनाना। मैं सविता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो इसके लिए देखिए मैं एक कप मिल्क ली हूँ, ये बॉयल किया हुआ मिल्क है, और तीन चम्मच मैं चीनी ली हूँ। आप इसके जगह तीन चम्मच चीनी का बुरादा भी ले सकते हैं। तो आप जितनी मिठास खाना चाहते हैं उसके अनुसार अप डाउन कर सकते हैं स्वीट। तो अभी मैं गैस ऑन नहीं की हूँ। तो चलिए मैं चीनी और दूध ले ली हूँ, अब गैस पे चढ़ा दी हूँ और मैं मीडियम टू हाई रखी हूँ। एक उबाल आने का इंतज़ार करूँगी, तब तक मेरी चीनी भी अच्छी तरीके से घुल जाएगी। एक उबाल आने के बाद ही मैं आगे का प्रोसेस करूँगी, तब तक उबाल का इंतज़ार करूँगी। और ये देखिए मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर रही हूँ, जिससे चीनी भी अच्छी तरीके से ये घुल जाए। तो चलिए मैं तब तक दूसरा काम भी कर लेती हूँ, बॉयल आने के लिए छोड़ दी हूँ। तो ये देखिए मैं एक बाउल ले ली हूँ और इसमें मैं custard पाउडर ले रही हूँ। मैं दो चम्मच custard पाउडर ले रही हूँ। तो जितना मैं custard पाउडर ली हूँ उसी चम्मच से मैं देखिए पाँच चम्मच मैं दूध ले रही हूँ। दो चम्मच custard पाउडर और पाँच चम्मच मैं इसमें दूध ली हूँ। इसी चम्मच से मैं मेजरमेंट करके ली हूँ और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके अभी मैं इसे साइड में रख देती हूँ, इसका यूज मैं बाद में करूँगी। तो ये देखिए मैं दूध को चला रही हूँ, चीनी भी अच्छी तरीके से गल गई है, मतलब पिघल गई है और काफ़ी अच्छी तरीके से बॉयल भी आ गई है। अच्छे फ्लेवर के लिए मिठाई में फ्लेवर थोड़ी अच्छी आए उसके लिए मैं इसमें इलायची का पाउडर डाली हूँ। इलायची पाउडर नहीं है तो आप एक इलायची तोड़ करके भी इसमें डाल सकते हैं, छिलके को निकाल करके छिलके के साथ। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से बॉयल आ रही है। तो मैं चारों तरफ से समेटते हुए चला रही हूँ और अच्छे तरीके से सारी मलाई को लेके चलाना है। तो चलिए मैं जो custard तैयार करके रखी थी उसे मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ और इस समय मैं गैस को बंद कर दी हूँ।
क्योंकि देते ही ये गाढ़ी हो जाएगी। तो ये देखिए मैं मिला रही हूँ और मैं गैस को ऑफ़ कर दी हूँ। ठंडाने के बाद देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से ये गाढ़ी हो गई है। चलिए एक काम तो मेरी तैयार हो गई है, इसे अब एक बॉल में निकाल लेती हूँ, शिफ्ट कर लेती हूँ और उसे अच्छी तरीके से और ठंडा होने के लिए रख दूँगी। तो देखिए मैं एक बॉल ले ली हूँ, इसमें मैं सारे दूध को ले लेती हूँ अच्छी तरीके से और इसे आप चाहें तो फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं, नहीं तो आप बाहर ही छोड़ दीजिए। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद पूरी और भी अच्छी तरीके से ये गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए इसमें मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स को मिला देती हूँ। तो मैं देखिए इसमें बादाम और पिस्ता डाल रही हूँ और अभी कुछ नहीं डालूँगी। आप और जो चीज़ देना चाहते हैं ड्राई फ्रूट्स में वो मिक्स कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देती हूँ। तो इधर देखिए मैं एक प्लेट में दो bread में ली हूँ। आप जितनी क्वांटिटी में तैयार करना चाहते हैं उसके अनुसार कर सकते हैं। तो मैं दो से तीन bread का तैयार करूँगी। तो अभी देखिए मैं दो bread को काट के दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से आप इसको ट्रायंगल शेप में काटिए। तो इस तरीके से देखिए मैं चार भाग कर दी हूँ। अब जो बड़े बड़े पीस हैं मैं उसके और भी पीस कर देती हूँ, यानी कि मैं छोटे छोटे पीस में इसको तैयार करूँगी। आप चाहें तो इसी तरीके से छोड़ सकते हैं इतने बड़े बड़े पीस। तो मैं इस पीस के भी छोटे छोटे टुकड़े करूँगी। तो इस तरीके से मेरे काफ़ी पीस निकल के तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए मैं इस तरीके से कटिंग कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप बड़े या छोटे जिस तरीके से आप पीस रखना चाहते हैं उस तरीके से काट के तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैं सारे पीस को काट करके तैयार लेती हूँ। तो दो bread मैं अभी काटी हूँ, एक bread में और काट लेती हूँ। आप इसके जगह चार पाँच जितने बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स बना सकते हैं। तो मैं तीन bread टोटल यूज की हूँ और इसे काट के साइड में रख देती हूँ। अब bread के अंदर जो फिलिंग तैयार भरूँगी उसे मैं तैयार कर लेती हूँ। तो चलिए मैं एक बाउल ले ली हूँ और उसमें मुझे दो चम्मच मलाई डालना है। घर का ही निकला हुआ फ्रेश मलाई है। दो दिन के अंदर का ही यूज कीजिएगा, इससे ज़्यादा पुराना नहीं यूज करना है। तो देखिए उसी चम्मच से मैं एक चम्मच चीनी का बुरादा डाल रही हूँ और आप मिठास जैसा खाना चाहते हैं दे सकते हैं, लेकिन ए, एक चम्मच ही दीजिएगा तो काफ़ी है। और देखिए दो चम्मच में दूध का पाउडर डाल रही हूँ, क्योंकि दूध के पाउडर में भी आपका मिठास रहती है, तो एक चम्मच चीनी काफ़ी है। तो इसे अच्छे तरीके से फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लें। तो ये देखिए मैं फेंट रही हूँ और कितनी अच्छे तरीके से क्रीमी क्रीमी मेवा जैसी मेरी फेंट करके मावा तैयार हो गई है। तो चलिए ये जो bread कट पीस करके मैं रखी थी एक चाकू की मदद से मैं देखिए जिस तरह से आप जेम लगाते हैं उसी तरीके से आप अच्छी तरीके से इसमें उस पेस्ट का कोड लगा दें और एक bread के ऊपर दूसरा bread रख करके तैयार कर लें। तो इस तरीके से आप सारे bread में फिलिंग भर करके इस तरीके से काफ़ी अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं सभी bread में लगा करके तैयार कर रही हूँ। तो मेरी लास्ट इतनी बच गई थी तो मैं दोनों साइड में भी लगा करके एक दूसरे के ऊपर रख दूँगी। यानी कि मुझे इतना क्वांटिटी काफ़ी थी मेरी तीन bread के लिए, तो अच्छे तरीके से मैं लगा करके फिलिंग तैयार कर ली हूँ। तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी है, ये बड़े बड़े पीस में है, तो इसे भी मैं छोटे छोटे पीस कर दूँगी। तो टोटल तीन bread का छोटे टुकड़े में मैं ली थी। ये देखिए दो bread का है, वो एक bread का है, तो इसे भी मैं पीस कर दूँगी, तो क्वांटिटी मेरी ज़्यादा बन जाएगी। तो चलिए इस तरीके से काट करके मैं सभी साइड में रख दी हूँ, फिलिंग भी भर ली हूँ। तो ये लास्ट का काम है। और एक बॉल ली हूँ और एक कप में देखिए दूध ली थी और इसमें मैं चीनी थोड़ा सा डाल देती हूँ जिससे मिठास बनी रहे। और इस दूध में मुझे उस bread को कोट करना है। तो ये देखिए मैं एक चम्मच चीनी डाली हूँ और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। बनाना बिल्कुल ही आसान है, ज़रा सा भी मुश्किल नहीं है फ्रेंड्स। अब मैं तीन bread का तैयार की हूँ, आप चार पाँच जितने क्वांटिटी में तैयार करना चाहते हैं इजीली तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए इसी बॉल में मैं सभी को डेकोरेट करूँगी। तो इसी बॉल में मैं रखूँगी। तो एक एक करके bread आप इस तरीके से उठाइए और दूध में कोड मैंने मिक्स कीजिए, डुबो करके तुरंत उसको निकाल देना है। तो इस तरीके से देखिए मैं रख रही हूँ और कोडिंग करके दूध का। और आप चाहें फ्रेंड्स तो इसे प्लेट के ऊपर भी रख सकते थे, तो मैं बॉल में ही ले ली हूँ। तो देखिए मैं इस तरीके से सारे bread को दूध में डुबा करके ले ली हूँ। तो चलिए मेरी जो Custard वाली दूध है तैयार थी, उसे मैं अब इसमें डाल देती हूँ अच्छे तरीके से, जिस तरह से सब तरफ एक जैसी मेरी कोड लग जाए Custard की। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितना आसान था बनाना, बहुत ही कम समय में आपकी ये रेसिपी तैयार हो जाती है। ये तो रिकॉर्ड करना पड़ता है फ्रेंड्स, इसलिए इतनी टाइम लगती है, नहीं तो झटपट से आपका मन, मन हुआ बनाने का और झटपट से ये तैयार हो जाएगी आपकी ये स्वीट इंस्टेंट स्वीट डिजर्ट है ये फ्रेंड्स। Bread की काफ़ी ही टेस्टी और डिलीशियस ये रेसिपी है, ज़रूर आप इसे बनाइए और किसी भी फेस्टिवल में बना के इसे आप तैयार कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए मैं उसमें दूध में भी डाली थी आपको ड्राई फ्रूट्स और ऊपर से भी मैं डेकोरेट कर दे रही हूँ ड्राई फ्रूट से। आप इसमें जो भी देना चाहते हैं वो दे सकते हैं।
तो ये देखिए मैं केसर भी डाली हूँ, केसर के धागे भी डाली हूँ इस तरीके से। तो फ्रेंड मैं चाहती तो इसी में छोड़ सकती थी, लेकिन देखिए अंदर जो bread के पीस है मेरे वो दिख नहीं रहे हैं। तो मैं ऐसा करती हूँ, इसे एक प्लेट में ही मैं निकाल दूँगी अच्छे तरीके से, जिससे सारे पीस मेरी दिखाई दे कि हाँ कितनी क्वांटिटी में मेरी ये डिज़र्ट बन के तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ना कि कितनी अच्छी आपकी ये मिठाई की रेसिपी बन के तैयार हुई है, कितनी समय लगी है। आप ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स और ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पसंद आई या नहीं आई और मैं अच्छे तरीके से आपको समझा पाई कि नहीं। तो बहुत ही डिलीशियस ये रेसिपी बन के तैयार हुई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे प्लेट में निकाल ली हूँ। अब आप सारे पीस अलग-अलग मेरी दिख रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है। तो जितनी देखने में अच्छी लगती है फ्रेंड्स, खाने में उतना ही टेस्टी लगती है। और दो पीस मैं छोटे प्लेट में रखी हूँ, उसे मैं बाद में दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स इस होली स्पेशल में आप इसे ज़रूर बनाइए। बाहर से कोई भी महंगे सामान लाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर के ही सामान से बनके ये तैयार हो जाती है। तो ये देखिए मेहमान को जब आप देंगे खाने के लिए, तो जब वो लेंगे मुंह में तो बिल्कुल ही मुंह में जाके घुल जाएगी। किस तरीके से आपने इसे बनाए हैं वो ज़रूर राज पूछ के जाएंगे। तो ज़रूर फ्रेंड्स इस रेसिपी को आप लोग बनाइए और अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। यदि मेरी ये रेसिपी ज़रा सा भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे फ्रेंड तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। तब तक आप अपने अपने परिवार का ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care, bye friends.